हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम लोग एक और टॉपिक करने वाले हैं, ठीक है, नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से। एंड ऑब्वियसली अब नीट और जेईई मेन में मुझे तो बहुत ज़्यादा फ़र्क नज़र नहीं आ रहा है, बहुत बाइफर्केशन नहीं है, तो दोनों का ही बेनिफिट होगा इससे, ठीक है। टॉपिक है straight line and relative motion. तो इसमें अगेन मैंने कुछ ढूंढ ढूंढ के कुछ अच्छे प्रॉब्लम्स उठाए हैं और उन प्रॉब्लम्स के थ्रू ही मैं कुछ जो थ्योरी के फॉर्मूले वगैरह हैं वो रिवाइज़ करा दूंगा। बेसिकली आपका रिवीजन हो जाएगा, ठीक है ना, और क्विक रिवीजन ऑब्वियसली। <clears throat> तो देखिए स्टार्ट करते हैं without wasting time. A man wishes to, आप लोग भी चाहो तो साथ ही साथ सॉल्व भी कर सकते हो। क्या है कि आप पॉज कर दो, क्वेश्चन आपके सामने सॉल्व करिए, कोशिश करिए कि ये क्वेश्चन आपसे 90 सेकेंड्स के अंदर हो जाएंगे सारे questions. Maximum time limit is 90 seconds, ठीक है। और फिर देखिए कि मैंने जो मेथड फॉलो किया है वो कितना अच्छा है या आपका मेथड ज़्यादा अच्छा है, ठीक है ना, एंड प्रैक्टिस करिए। तो let us start with first question. A man wishes to swim across a river which is 0.5 kilometre wide. If he can swim at a rate 2 kilometre per hour, मतलब ये उसका स्टिल वाटर में स्पीड है, and river is flowing at a rate 1 kilometre per hour, the angle made by the direction with respect to flow of river along which he should swim so as to reach a point directly opposite. तो देखो जिनको ये आंसर याद है, क्योंकि ये डायरेक्ट हमारे केस वन केस टू जो स्टैंडर्ड केसेस हैं उसमें आता है, तो डायरेक्टली आपको आंसर याद होना चाहिए। Cos theta is equal to minus of V upon U, cos theta is equal to minus of, uh, U upon V in fact, ठीक है। तो वहाँ से आपको थीटा की वैल्यू 120 डिग्री सीधे सीधे दिख जाएगी। नहीं तो कैसे निकालना है बेसिक से, जिनको नहीं मालूम है वो उनको भी बत-, बता देता हूँ। तो देखिए सपोज़ ये हो गई हमारी रिवर, हम्म, ये हमारी रिवर हो गई, और रिवर हमको क्रॉस करनी है इस तरह से कि डायरेक्टली अपोजिट पॉइंट पे पहुँचे, मतलब पॉइंट ओ से शुरू करके डायरेक्टली अपोजिट पॉइंट पी पे पहुँचे। अब देखो स्विमर का जो भी वेलोसिटी होगा उसके वेलोसिटी में रिवर का वेलोसिटी ऐड होगा तो उसका रिजल्टेंट वेलोसिटी आएगा। तो अब ऐसे देखो कि रिवर का जो वेलोसिटी है यानी कि यू, जिसकी वैल्यू हमको गिवन है 1 किलोमीटर पर आवर, ये तो उसकी वेलोसिटी में ऐड होगा ही। अब उसको कौन से डायरेक्शन में अपना हेडिंग एंगल रखना चाहिए जिससे वो ओ से पी डायरेक्टली जाए। तो देखो ओ से पी डायरेक्टली जाने के लिए हम लोग ये बोलेंगे कि इसको थोड़ा सा ओ पी लाइन से लेफ्ट में स्विम करना चाहिए। ओ पी लाइन से लेफ्ट में स्विम करने से क्या होगा, तभी उसका रिजल्टेंट ओ पी के अलॉन्ग पॉसिबल है। तो हम लोग जब एज्यूम करेंगे तो हम लोग एज्यूम भी ऐसे कर सकते हैं डायरेक्टली कि सपोज़ ये रहा we and suppose हम यहाँ से एंगल अल्फा ले लेते हैं और इस वी की वैल्यू हमको गिवन है 2 किलोमीटर पर आवर। अब हम चाहते हैं कि इन दोनों वेक्टर्स का जो रिजल्टेंट है वो ओ पी लाइन के अलॉन्ग हो। तो इसका सबसे आसान और सबसे अच्छा तरीका तो ये है कि हम बोलेंगे कि v का इस डायरेक्शन में जो कंपोनेंट है यानी कि v sin alpha, ये एग्जैक्टली कैंसिल हो जाना चाहिए u के साथ। अगर ये कैंसिल हो जाएगा तो सिर्फ इसके पास कौन सा कंपोनेंट बचेगा, सिर्फ इसके पास बचेगा v cos alpha और वो डायरेक्टली O से P पहुंच जाएगा। यानी हम लोग लिख सकते हैं v Sine alpha is equal to U, तो यहाँ से साइन अल्फ़ा की वैल्यू हो जाएगी you upon we, तो यहाँ से अल्फ़ा की वैल्यू थर्टी डिग्री आ जाएगी। अब अल्फ़ा थर्टी डिग्री है, रिवर्स से बताना है एंगल, तो इसमें ये नाइन्टी डिग्री एंगल और ऐड हो जाएगा, यानी कि थीटा की वैल्यू नाइन्टी प्लस थर्टी, तो ये वन ट्वेंटी डिग्री इसमें आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। देखिए अगेन रिलेटिव मोशन का है। A bird is flying, flying with a speed 40 kilometer per hour in north direction. A train is moving with a speed 40 kilometer per hour in west direction. A passenger sitting in the train will see bird moving with a velocity. तो देखिए कॉपी में जब भी हम लोग ड्रॉ करते हैं नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, तो उसका हमेशा तरीका होता है, यहाँ पे एरो भी दिखा देते हैं, इधर नॉर्थ रहता है, ये साउथ हो गया, इधर ईस्ट हो गया और इधर वेस्ट हो गया। आप कोई मैप भी देखते हो तो यही सिचुएशन होती है। अब बर्ड की जो वेलोसिटी दी हुई है वो दी हुई है 40 kilometre per hour in north direction. हम लोग क्या कर सकते हैं, इस डायरेक्शन को हम लोग जे कैप बोल देते हैं और इस डायरेक्शन को हम लोग आई कैप बोल देते हैं, यानी ईस्ट हो गया आई कैप, नॉर्थ हो गया जे कैप। तो वेलोसिटी ऑफ बर्ड, ठीक है, velocity of bird with respect to ground is given 40 J cap. देखिए velocity of bird with respect to ground is 40 J cap and the train is moving with speed 40 kilometre per hour in west direction. तो velocity of train again with respect to ground is given minus forty I cap. Minus मैंने इसलिए यूज़ किया क्योंकि वेस्ट में माइनस आई कैप हो जाएगा। अब कह रहा है कि पैसेंजर इन द ट्रेन को बर्ड का वेलोसिटी क्या नजर आएगा, यानी हमें निकालना है velocity of bird with respect to train. तो देखिए this is equal to velocity of bird minus velocity of train. देखो रिलेटिव वेलोसिटी का जो बेसिक फॉर्मूला यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं हम वो है velocity of A with respect to B is equal to velocity of A minus velocity of B. Simply velocity of A minus velocity of B. तो वेलोसिटी ऑफ बर्ड में से अगर हम सब्ट्रैक्ट करेंगे minus of forty I cap, तो देखिए ये आपको मिलेगा फोर्टी अलग कर लोगे तो ये I cap plus J cap मिलेगा। अब अगर इस वेक्टर का मैग्नीट्यूड निकालेंगे तो वो फोर्टी रूट टू हो जाएगा और डायरेक्शन निकालेंगे तो ये नॉर्थ ईस्ट आएगा। I cap plus J cap है तो ये नॉर्थ ईस्ट निकल के आएगा। डायरेक्शन उसका नॉर्थ ईस्ट निकल के आएगा क्योंकि आई कैप जे कैप के एग्जैक्टली बीच में है, और मैग्नीट्यूड इसका फोर्टी रूट टू हो जाएगा क्योंकि ये वाला जो पार्ट है इसका रूट टू आएगा। ठीक है, तो ये हो जाएगा forty root two in north east direction. तो ये सेकेंड वाला ऑप्शन इसमें करेक्ट है। नेक्स्ट देखते हैं, a boat is sailing with a velocity three I cap plus four J cap with respect to ground, with respect to ground and water in the river is flowing with a velocity minus three I cap minus four J cap. तो relative velocity of boat with respect to water. तो देखिए फिर से सिमिलर टाइप ऑफ प्रॉब्लम है। Velocity of boat is given three I cap plus four J cap and velocity of river flow, या बोल सकते हैं velocity of water is given as minus three i cap minus four j cap. तो relative velocity of boat with respect to water, ठीक है ना। तो अब इसमें देखो बोट का वेलोसिटी हमको गिवन है ग्राउंड के रिस्पेक्ट में और वाटर का वेलोसिटी हमको गिवन है, तो ये एक तरह से हो जाएगा velocity of river, hmm, with respect to ground, और हमको निकालना है velocity of boat with respect to river. तो again velocity of boat with respect to river is velocity of boat minus velocity of river. तो वेलोसिटी ऑफ बोट हो गया three i cap plus four j cap and minus of minus three i cap minus four j cap. तो अगर आप ये दोनों कैलकुलेट करेंगे तो ये आ जाएगा six i cap plus eight j cap, यानी कि ये थर्ड वाला ऑप्शन इसमें करेक्ट है। थोड़ा कंफ्यूज मत होना कि कौन सा ग्राउंड के रिस्पेक्ट में है, कौन सा, अ, रिलेटिव वेलोसिटी है। जब हम लोग ये इक्वेशन लिखते हैं ना, velocity of A with respect to B is equal to velocity of A minus velocity of B, तो इसमें ऐसे समझ लो velocity of A minus velocity of B, ये दोनों वेलोसिटीज हम किसी भी फ्रेम के रिस्पेक्ट में पुट कर सकते हैं। मतलब velocity of A with respect to C, velocity of B with respect to C. Generally C जो है वो ग्राउंड होगा generally. A man is walking on a road with a velocity 3 kilometer per hour when suddenly it starts raining with velocity 10 kilometer per hour in vertically downward direction. तो relative velocity of rain, rain with respect to man. तो देखो मैन जो है वो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में है, तो वेलोसिटी ऑफ मैन को हम लोग लिखेंगे 3 किलोमीटर पर आवर। तो देखो इसको करने के दो तरीके हैं, मैं दोनों तरीके से बता देता हूँ। हम्म, एक तरीका तो सीधा सीधा आई कैप जे कैप है, भाई ये वाला डायरेक्शन हो गया जे कैप और ये वाला डायरेक्शन हो गया आई कैप। तो मैन जो वॉकिंग होगा वो आई कैप डायरेक्शन में होगा। हम्म, एंड रेन का वेलोसिटी यानी velocity of rain with respect to ground ये है 10 डाउनवर्ड, तो इसको लिखेंगे हम लोग माइनस टेन जे कैप, ठीक है। और velocity of rain with respect to man, velocity of rain with respect to man, तो ये हो जाएगा velocity of rain minus velocity of man, तो ये आपका आ जाएगा minus three i cap minus ten j cap. और अगर आप इस वेक्टर का मैग्नीट्यूड निकालेंगे rain with respect to man का, तो ये हो जाएगा under root of three square plus ten square, तो ये बनेगा under root of one zero nine kilometre per hour. तो ये थर्ड वाला ऑप्शन इसमें करेक्ट है, ठीक है। दूसरा एक पॉइंट इसमें आप क्या ध्यान रख सकते हो, ये वाले जो क्वेश्चन है rain with respect to man वाले स्पेशली, उसमें आप ऐसे ही रखो कि देखो मैन जो है वो इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, वेलोसिटी ऑफ मैन। तो ये वेक्टर दिया हुआ है थ्री यूनिट का, और रेन का जो डायरेक्शन है, रेन ड्रॉप्स का डायरेक्शन ये वाला दिया हुआ है, ये है velocity of rain with respect to ground. तो मैन को जो अपीयर होगा ना वो ये वाला वेक्टर अपीयर होगा सीधे सीधे। तो ये वाला जो वेक्टर आएगा this is velocity of rain with respect to man. तो इस केस में आप चाहो तो ये थ्री स्क्वायर और सीधे सीधे पाइथागोरस लग जाएगा, three square plus ten square के इक्वल आएगा, ठीक है ना। तो ग्राफिकली भी आप इसको अटेम्प्ट कर सकते हो और आई कैप जे कैप में भी अटेम्प्ट कर सकते हो। नेक्स्ट देखते हैं, A small block slides without friction down an inclined plane starting from rest. Sn is the distance traveled from n minus 1 to n. Then what is Sn and Sn plus 1? तो देखो ये डायरेक्ट फॉर्मूला भी लोग याद रखते ही हैं। अब वो अगर स्ट्रेट लाइन मोशन है तो डिस्टेंस ट्रैवल्ड और displacement in nth second होता है u plus half a two n minus one, ये होता है एन एच सेकेंड। अब अगर किसी को कन्फ्यूजन है तो एन एच सेकेंड क्या होता है, तो देखो ये मैं बना देता हूँ। जैसे t equal to n minus one से टी इक्वल टू एन तक का जो टाइम है this is called n h second. हम्म, और टी इक्वल टू एन से t equal to n plus one तक का जो टाइम होगा this will be known as n plus one h second. Tenth second जैसे बोला है तो टेंथ सेकेंड will start जब नौ सेकेंड खत्म हो जाएंगे, यानी नौ से दस के बीच का टाइम जो है वो टेंथ सेकेंड होगा। सिमिलरली एन एच सेकेंड का मतलब होगा एन माइनस वन से एन के बीच का टाइम। तो देखो अगर हम ये वाला फॉर्मूला यूज़ करते हैं तो इसमें यू का वैल्यू जीरो दिया हुआ है, तो फर्स्ट इक्वेशन तो आपकी यही बन जाएगी। और अगर हम एस एन प्लस वन लिखते हैं तो हमको करना कुछ नहीं है, अगेन इसमें एन की जगह ध्यान से देखना, एन की जगह हमको एन प्लस वन यूज़ कर लेना है। देखिए तो अगर आप एन की जगह एन प्लस वन यूज़ करेंगे तो ये आएगा half a two n minus one से ये टू एन प्लस वन बन जाएगा। तो ये हो गया सेकेंड, ठीक है। तो अगर हम यहाँ से S n upon S n plus one करेंगे तो ये two n minus one upon two n plus one के इक्वल आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये थर्ड वाला ऑप्शन इसमें भी करेक्ट आ रहा है। Next, <coughs> a man walks on a straight road from his home to a market 2.5 kilometer away with a speed 5 kilometer per hour. Finding the market closed, he instantly turns and walks back to home with a speed 7.5 kilometer per hour. The average speed of the man over the interval of time 0 to 40 minutes is equal to. अब देखो ये थोड़ा सा क्वेश्चन ट्रिकी टाइप का है। ट्रिकी टाइप का इसमें ये है ट्रिकी टाइप का ये है कि उसमें स्पीड दे दी है उसने क्वेश्चन में, जबकि इस क्वेश्चन को करने के लिए हमें स्पीड की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि उसने टोटल टाइम दे रखा है, टोटल डिस्टेंस दे रखी है। एवरेज स्पीड का जो डेफिनेशन है, it is simply total distance upon total time. ठीक है, कौन सी स्पीड से गया, कौन सी स्पीड से वापस आया, बीच में उसने रुक गया, किसी से बात करने लगा, डजेंट मैटर। ठीक है ना, total distance upon total time. तो देखो 2.5 किलोमीटर जाने में चला होगा एंड 2.5 किलोमीटर आने में चला होगा, और इस पूरे टाइम में उसको 40 मिनट्स का टाइम लगा। तो देखो 40 मिनट्स को पहले आप आवर्स में बदलेंगे तो 40 अपॉन 60 यानी कि टू बाई थ्री आवर्स का टाइम हो जाएगा। तो इसमें डिवाइड करेंगे हम लोग टू बाई थ्री से, तो ये आ जाएगा five upon two by three. तो इसको हम लोग लिख सकते हैं fifteen by two, fifteen by two option में नहीं है, थर्टी बाई फोर ऑप्शन में है, तो thirty by four kilometre per hour answer हो जाएगा। थोड़ा सा अलग टाइप का है क्योंकि इसमें स्पीड का काम ही नहीं है, ठीक है ना। ऐसा हो सकता है कि आप कैलकुलेट करोगे तो टाइम थोड़ा सा मिसमैच करेगा, हो सकता है टाइम इन्होंने जो फोर्टी मिनट्स का दिया हुआ है ये डिफरेंट दिया होगा। चाहो तो एक कैलकुलेशन ये हम कर सकते हैं कि 2.5 किलोमीटर 5 किलोमीटर की स्पीड से अगर जाएगा तो टाइम ऑफ ऑनवर्ड जर्नी, मतलब जाते समय उसको कितना टाइम लगा, तो 2.5 अपॉन 5 हम लोग लिख सकते हैं, तो ये आ जाएगा पॉइंट फाइव आवर्स, यानी आधे घंटे का समय उसको जाते समय लगा। ठीक, टी रिटर्न अगर निकालेंगे तो टी रिटर्न में आएगा 2.5 डिवाइडेड बाई 7.5, यानी आते समय उसको वन बाई थ्री आवर्स का टाइम लगा। ठीक है ना, तो जाते समय उसका पॉइंट फाइव है, आते समय वन बाई थ्री है, तो ये टाइम टोटल हुआ कितना, तो ये टाइम तो फोर्टी मिनट से ज़्यादा आ रहा है, यानी फोर्टी मिनट्स में वो कहीं बीच में ही है, रिटर्न नहीं हुआ है वो। हम्म, सॉल्व करके देखा जाए, करेक्ट करेक्ट सही बात है। तो ये भी अच्छा क्वेश्चन इसीलिए हो गया कि ये वाला तरीका गलत आ गया आपका एक तरह से। हम्म, देखो आते समय उसको टाइम लग रहा है वन बाई थ्री आवर, जाते समय उसको लग रहा है पॉइंट फाइव आवर, यानी कि अगर हम फोर्टी मिनट्स को डिवाइड कर रहे हैं टू बाई थ्री आवर्स के हिसाब से, तो टू बाई थ्री में से वन बाई टू आवर्स तो उसका जाते समय टोटल टू पॉइंट फाइव हुआ। अब हमें देखना है कि टाइम रिमेनिंग कितना है उसके पास, क्योंकि रिटर्न में जो टाइम है ना वो टोटल टाइम अगर करेंगे तो फोर्टी मिनट से ज़्यादा आ रहा है। तो टाइम रिमेनिंग अगर हम लोग निकालें तो टाइम रिमेनिंग बनेगा two by three and minus one by two, तो two by three minus one by two अगर करेंगे तो वन बाई सिक्स आवर्स बचा है। अब ये बताओ कि जाते समय आते समय उसको वन बाई थ्री आवर्स लगा, अगर वो पूरा आता है तो वन बाई सिक्स आवर्स में वो पूरा नहीं आ पाएगा, वो आधा ही डिस्टेंस आ पाएगा। इसलिए डिस्टेंस कवर्ड, डिस्टेंस कवर्ड की value two point five plus two point five by two बनेगी, तो ये आंसर बनेगा Three point seven five kilometre. और टाइम टोटल वही रहेगा क्योंकि हमें total time two by three ही में निकालना है, टू बाई थ्री आवर्स में। तो उसका जो एवरेज स्पीड आएगा, एवरेज स्पीड की वैल्यू हो जाएगी three point seven five divided by two by three. तो थ्री पॉइंट सेवन फाइव को ऐसे लिख लो, three seventy five upon hundred into three upon two. तो देखो ये कितना बनेगा, रुको ज़रा, three seven five divided by hundred into three and divided by two. तो ये वैल्यू आता है forty five upon eight kilometre per hour. तो क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई। अब देखो उठा तो मैं क्वेश्चन ऐसे ही लेता हूँ जो भी अच्छे क्वेश्चंस मुझे लगते हैं, ठीक है ना। तो अभी क्लियर है जो सेकंड, सेकंड मेथड क्या बेसिकली वही सही है, ये वाला मेथड क्यों गलत है, ये रॉन्ग क्यों है, ये भी क्लियर कर लो, ठीक है। कई बार ये भी होता है कि गलत क्या क्या गलती हो सकती है, ये भी तो प्रैक्टिस करनी है, ठीक। <clears throat> ठीक है, नेक्स्ट आते हैं। A body starting from rest is moving under a constant acceleration up to 20 second, ठीक है, एक्सीलरेशन कांस्टेंट है up to 20 second, it is moving with constant acceleration. If it moves S1 distance in first 10 second and S2 distance in next 10 second, then S2 will be equal to. तो देखो एक्सीलरेशन अगर कांस्टेंट है, स्टार्ट अगर रेस्ट से किया है, तो देखो पहले बार में जो उसने S1 cover किया होगा उसको हम लोग लिख सकते हैं हाफ ए इंटू सीधे सीधे टेन स्क्वायर। अब अगर हम शुरुआत से 20 सेकेंड में डिस्टेंस निकालें तो शुरुआत से 20 सेकेंड का डिस्टेंस हो जाएगा S one plus S two, और उसको भी हम डायरेक्ट लिख सकते हैं हाफ ए ट्वेंटी स्क्वायर। <coughs> देखो बाद वाले 10 के लिए समझना इस क्वेश्चन को, अगर वो स्टार्ट you zero से हुआ है, टी ज़ीरो से हुआ है, तो ज़ीरो से लेके 10 सेकेंड्स के बीच में उसने एस वन कवर किया और 10 सेकेंड से 20 सेकेंड के बीच में उसने एस टू कवर किया है। तो एस टू निकालने के लिए हमको यहाँ वाली स्पीड की ज़रूरत पड़ेगी, यानी यू की। तो वो यू हम नहीं निकालना चाह रहे हैं, हम स्टार्टिंग से ही पूरा, पूरे इंटरवल के लिए वो अप्लाई कर रहे हैं। तो S one plus S two हो जाएगा, तो it is half A twenty square. तो अगर आप इसको देखोगे तो क्या ये फोर एस वन आएगा, तो एस टू की वैल्यू थ्री एस वन की इक्वल आएगी, ठीक है ना। एस टू की वैल्यू थ्री एस वन के इक्वल आ जाएगी। तो ये थर्ड वाला ऑप्शन इसमें करेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं इसमें। Next is a bus moving with a speed 100 meter per second on a straight road. A scooterist wishes to overtake the bus in 100 second. If the bus it, uh, bus is at a distance 1 kilometer from the scooterist, with what speed should the scooterist chase the bus? यानी 100 सेकेंड में वो उसको क्रॉस करना चाह रहा है। तो देखो पहले सिचुएशन समझ लीजिए क्या है। सिचुएशन ये है कि भाई जो बस है Bus is moving at a speed 10 meter per second, hmm? And there is a scooterist and this scooterist is at a distance 1 kilometer behind the bus. और ये चाह रहा है कि वो 100 सेकेंड के अंदर उसको ओवरटेक कर ले। तो ऑब्वियसली ओवरटेक तो तभी कर पाएगा जब इसकी स्पीड जो है वो greater than 10 metre पर सेकेंड होगी। अब आप ऐसे देखो कि इन दोनों के बीच में अगर हम रिलेटिव वेलोसिटी निकालेंगे, रिलेटिव वेलोसिटी, तो रिलेटिव वेलोसिटी निकालने का तरीका क्या होता है कि आप किसी एक फ्रेम में के रिस्पेक्ट में पूरा का पूरा प्रॉब्लम सॉल्व कर लीजिए। किसी एक फ्रेम के रिस्पेक्ट में बोलने का मतलब है कि सपोज़ ये जो डायग्राम मैंने बनाया ऊपर, ये डायग्राम है विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड, ठीक है। हम लोग एक और डायग्राम बना लेते हैं और एक और डायग्राम हम लोग बनाएंगे suppose with respect to bus. और विद रिस्पेक्ट टू बस बोलने का मतलब है कि सपोज़ आप बस पे ही बैठ जाओ, और अगर आप बस पे बैठ जाओगे तो बस कैसी हो जाएगी, बस हो जाएगी रेस्ट पे। तो बस अगर रेस्ट पे हो गई तो अब इस स्कूटरिस्ट का वेलोसिटी क्या नज़र आएगा, तो देखो इस स्कूटरिस्ट का वेलोसिटी v था, और हम जिस फ्रेम में बैठते हैं, मान लो बस पे बैठे हैं, तो बस की वेलोसिटी माइनस करके हमको उस स्कूटरिस्ट की वेलोसिटी में ऐड करनी होगी। तो माइनस करेंगे अगर, तो इसका मतलब है बस के पास 10 राइट में है तो इसमें हम 10 लेफ्ट में रखेंगे, या इसको लिख सकते हैं v minus ten, तो ये हटा दो, ठीक है। तो v minus ten से इसको डिस्टेंस कवर करनी है 1000 मीटर की, 1 किलोमीटर मतलब 1000 मीटर, और इसमें उसको टाइम कितना लगना चाहिए, तो टाइम इसको लगना चाहिए 100 सेकेंड। तो हम लोग सीधे सीधे लिख सकते हैं कि 1000 metre divided by 100 second is the velocity of scooterist with respect to bus. तो यहाँ से v की वैल्यू आपको 20 मीटर पर सेकेंड मिल जाएगी, यानी ये सेकेंड वाला ऑप्शन इसमें करेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, particle of unit mass undergoes one dimensional motion such that its velocity varies according to the relation, जिसमें v दिया हुआ है x के फंक्शन में beta x to the power minus two n, beta and n are constants and x is the position of particle. Acceleration of particle हमको निकालना है as a function of, acceleration of particle हमको निकालना है as a function of, uh, x, ठीक है। तो देखो इसको स्टार्ट करते हैं, v is equal to beta x to the power minus two n, और अगर हमको एक्सीलरेशन चाहिए तो वेलोसिटी से एक्सीलरेशन निकालने के लिए हम लोग एक्सीलरेशन को लिख सकते हैं d v by d t, या एक्सीलरेशन को लिख सकते हैं v d v by d x. क्योंकि x के टर्म्स में निकालना है इसलिए हम लोग v d v by d x लिखेंगे। तो आप चाहो तो पहले d v by d x निकाल लेते हैं, तो d v by d x होगा बीटा, अब इसमें पावर रूल लगेगा डेरिवेटिव का, तो माइनस टू एन जो है वो नीचे आ जाएगा और x to the power minus two n minus one हो जाएगा।
और एक्सीलरेशन की वैल्यू होती है v d v upon d x. तो v का वैल्यू आप लिख दीजिए beta x to the power minus two n और d v by d x की वैल्यू हो जाएगी बीटा माइनस टू एन और x to the power minus two n minus one. तो अगर आप ये सारा एक साथ करोगे तो ये हो जाएगा beta square minus two n आएगा और x की power minus four n minus one आएगा, ठीक है ना। तो ये फर्स्ट वाला ऑप्शन इसमें करेक्ट आ रहा है, देख लीजिए, ठीक है। बोलिए नेक्स्ट आते हैं। Two cars P and Q start from a point at the same time in straight line and their positions are, P car का पोजीशन और क्यू कार का पोजीशन दिया हुआ है टाइम के फंक्शन में। तो बोल रहा है कि at what time they will have same velocity. तो देखो अगर हमें पी कार और क्यू कार इन दोनों का, अ, एक्स पोजीशन दिया हुआ है तो वेलोसिटी पी कार का हम लोग लिखेंगे d x P upon d t, derivative of position of P. तो ये डेरिवेटिव अगर हम निकालेंगे तो ए टी में से सिर्फ ए बचेगा और बी टी स्क्वायर का डेरिवेटिव टाइम के रिलेटिव में टू बी टी हो जाएगा। इसी तरह से वी क्यू निकालेंगे तो ये हो जाएगा d x q upon d t और ये वैल्यू आएगी एफ माइनस टू टी के इक्वल। तो हम चाहते हैं कि भाई वी पी और वी क्यू इक्वल हो जाए, तो बस इसी को आपको सॉल्व कर लेना है। तो A plus two B T, A plus two B T is equal to F minus two T के इक्वल। तो यहाँ से टी की वैल्यू आ जाएगी ए माइनस एफ अपॉन, यानी एफ माइनस ए कर दो, F minus A upon two common ले लेंगे तो वन प्लस बी आ जाएगा। तो ये सेकंड वाला ऑप्शन इसमें करेक्ट है, ठीक है, सेकंड वाला ऑप्शन इसमें करेक्ट आ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं। Uh, Preeti reached metro station and found that the escalator was not working. She walked up the stationary escalator in time T1. On other days, if she remains stationary on the moving escalator, then the escalator takes her in time T2. Then the time taken by her to walk up on the moving escalator. ठीक है, ये वही एस्केलेटर है जो ऑटोमेटिक मूविंग वाली सिचुएशन है। तो देखिए एस्केलेटर अगर रेस्ट पे है और वो वॉक करके जा रही है ऊपर, हम्म, तो उसको वॉक करके जाने में टाइम लग रहा है स्टेशनरी एस्केलेटर में टी वन, ठीक है। सेकेंड सिचुएशन में, सेकेंड सिचुएशन में जब एस्केलेटर मूविंग है और वो रिमेन्स एट रेस्ट है तो इसको टाइम लग रहा है टी टू। देखो डिस्टेंस वही कवर हो रहा है, सेम कवर हो रहा है। तो देखो अगर हम माने कि ये वी वन वेलोसिटी से जा रही है और एस्केलेटर we to velocity से चल रहा है, तो हम लोग लिख सकते हैं कि जो वी वन होगा वो बनेगा डी अपॉन टी वन, मतलब डी डिस्टेंस कवर हो रही है टी वन टाइम में। और इसी तरह से वी टू की वैल्यू होगी D upon T two, V two वेलोसिटी से डी डिस्टेंस कवर हो रहा है टी टू टाइम में। अब कह रहा है कि अगर दोनों ही मूविंग हो, मतलब एस्केलेटर भी चल रहा है और उसके ऊपर हम वॉक भी कर रहे हैं, तो हमारी जो नेट वेलोसिटी हो जाएगी वो ऑब्वियसली ऐड हो जाएगी V one plus V two. तो इसको हम लोग लिख सकते हैं this is equal to D upon T one plus D upon T two. और हमसे कह रहा है कि टाइम कितना लगेगा, ठीक है ना। तो टाइम कितना लगेगा उसके लिए हम लोग इसको, इसी को इक्वल लिख सकते हैं डी अपॉन टी। तो यहाँ से अगर आप टी की वैल्यू निकालोगे तो टी वन, सॉरी ये आ जाएगा T one T two upon T one plus T two के equal, T one T two upon T one plus T two के इक्वल। तो ये हमारा फर्स्ट वाला ऑप्शन इसमें करेक्ट आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, a ship A is moving westwards, westwards with the speed of 10 kilometer per hour and ship B is moving, uh, 100 kilometer and a ship 100 kilometer south of A is moving northwards with a speed 10 kilometer per hour. The time after which distance between them become shortest. तो देखो ये बिल्कुल अलग क्वेश्चन है और इसको करने के लिए हम लोग पहले तो ये नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट बना लेते हैं। तो north south east and west, ठीक है। तो देखो north south east west, ship A कहाँ पे है, is moving westwards, और बी जो है वो 100 किलोमीटर साउथ ऑफ ए है। तो हम लोग ऐसे कर लेते हैं कि सपोज ये ए है और ए लेफ्ट साइड में जा रहा है कितने स्पीड से, लेट से वी ए, ये स्पीड वी ए हो गई, इसको मैंने वी ए मार्क कर दिया है। एंड बी जो है वो ए से, बी जो है वो ए से 100 किलोमीटर के डिस्टेंस पे है और बी इस डायरेक्शन में जा रहा है वी बी स्पीड से, और वी बी का वैल्यू भी तो सेम ही है, दोनों ही 10 है। तो क्या हो रहा है, ए राइट में जा रहा है और बी ऊपर जा रहा है, देखो ध्यान से तो। हम्म, तो कभी ऐसा होगा कि इनके बीच का डिस्टेंस शॉर्टेस्ट होगा। तो अगेन ये जो डायग्राम है ये है with respect to ground frame. तो हम लोग क्या करेंगे, सेम क्वेश्चन को हम दोबारा ड्रॉ करते हैं। तो सपोज ये हो गया ए, ये हो गया बी, और हम इसको सॉल्व करेंगे विद रिस्पेक्ट टू ए। तो विद रिस्पेक्ट टू ए ऐसे देखो कि ए हो गया रेस्ट पे, ए नहीं चल रहा है, अब सिर्फ बी चल रहा है। बी की वेलोसिटी कितनी है, तो बी के पास एक वेलोसिटी तो उसकी खुद की है, यानी 10 किलोमीटर पर आवर। हम्म, और एक वेलोसिटी हम क्योंकि ए के ऊपर बैठे हैं तो ए की वेलोसिटी माइनस करके हमको बी में ऐड करनी है, जैसे अभी एक पीछे वाले क्वेश्चन में था, वो थोड़ा बेसिक क्वेश्चन था। तो क्या करना है कि बी की वेलोसिटी, ए की वेलोसिटी बी में जब हम माइनस करके ऐड करेंगे तो वो 10 किलोमीटर पर आवर इधर आ जाएगा, यानी बी का जो रिजल्टेंट मोशन है अब वो इस लाइन के अलॉन्ग होने वाला है और ये वाली जो लाइन है ये 45 डिग्री पे इंक्लाइंड होगी। तो हमसे पूछा हुआ है कितनी देर के बाद इनके बीच का डिस्टेंस शॉर्टेस्ट होगा। तो देखो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालने के लिए पॉइंट ए से आप बी के पाथ पे परपेंडिकुलर ड्रॉप करेंगे। ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ए पे बैठ के हमको बी इसी रेड वाली लाइन पे चलता हुआ नजर आएगा। तो शॉर्टेस्ट कब होगा, तो शॉर्टेस्ट तब होगा जब ये बी इस पॉइंट पे पहुंचेगा।
और ये वाला डिस्टेंस हमको दिया हुआ है हंड्रेड किलोमीटर, तो ये वाला एंगल भी फोर्टी फाइव डिग्री होगा। तो ऐसे देखो कि यहाँ से यहाँ का जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस आ जाएगा हंड्रेड कॉस फोर्टी फाइव, तो ये वैल्यू मिलेगी हमको हंड्रेड अपॉन रूट टू। और इस hundred upon root two distance को कवर करने के लिए उसकी रिजल्टेंट वेलोसिटी, रिजल्टेंट वेलोसिटी उसकी टेन रूट टू हो जाएगी, टेन और टेन का रिजल्टेंट। तो उसको टाइम कितना लगेगा, तो टाइम हो जाएगा distance which is hundred upon root two and velocity which is ten root two. तो टाइम उसको फाइव आवर्स का आ रहा है, यानी ये फर्स्ट वाला ऑप्शन इसमें करेक्ट है। देखिए अच्छा क्वेश्चन है ये। शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालनी हो, कोलिजन निकालना हो, हमेशा हमें क्या करना है, रिलेटिव मोशन में किसी एक के रिस्पेक्ट में दूसरे का मोशन ऑब्जर्व करना है, और जिस पे हम बैठते हैं यानी जिसको हम रेस्ट पे ले रहे हैं उसकी वेलोसिटी को माइनस करके हम दूसरे में ऐड कर देंगे। तो ए क्योंकि लेफ्ट में जा रहा था वी वेलोसिटी से टेन से, तो वही टेन हमने राइट में बी में ऐड कर दी है। Next, a ball is dropped from a high rise platform at t equal to zero starting from rest. After six seconds another ball is thrown downwards from the same platform with a speed v. The two balls meet at 18 second. What is the value of v? देखिएगा ध्यान से, मतलब एक बहुत हाई राइजिंग बिल्डिंग है, ठीक है, और एक बॉल को हमने थ्रो किया है टी ए, नहीं टी इक्वल टू जीरो को रेस्ट से थ्रो किया है, रेस्ट से छोड़ दिया है, मतलब थ्रो नहीं किया है, और छः सेकंड के बाद दूसरे को थ्रो किया है। तो हम लोग क्या करते हैं, छः सेकंड पे ही पता, पता करते हैं। तो छः सेकंड के बाद इसको सिक्स सेकेंड्स पे वी वेलोसिटी से थ्रो किया है, और दूसरी जो बॉल है वो कहाँ पे होगी, पहली ball t equal to six second पे। तो देखो पहली ball t equal to six second पे उसने डिस्टेंस कवर किया होगा हाफ जी टी स्क्वायर से आप निकाल सकते हो, तो हाफ जी की जगह हो गया टेन, टी स्क्वायर की जगह हो गया सिक्स स्क्वायर। तो देखिए ये कितना आ जाएगा, ये वन एट्टी मीटर आएगा, ठीक है। और ये वन एट्टी मीटर का डिस्टेंस के बाद इसकी वेलोसिटी कितनी होगी इस वक्त, तो अगर आप इसकी वेलोसिटी निकालेंगे तो वो हम जी टी से निकाल सकते हैं, v equal to U plus A T. तो ये वैल्यू आ जाएगी sixty metre per second. V से उसको छोड़ा है, सिक्सटी इसकी है, तो रिलेटिव वेलोसिटी कितनी हुई, रिलेटिव वेलोसिटी हुई v minus sixty, और रिलेटिव वेलोसिटी को लिखेंगे डिस्टेंस, और वो डिस्टेंस कितनी देर में कवर हुआ, तो देखो डिस्टेंस है हंड्रेड एट्टी मीटर, कितनी देर में कवर हुआ, तो वो कवर हुआ एटीन माइनस सिक्स में, क्योंकि छः सेकेंड तो ऑलरेडी पास हो चुके हैं ना, and this is equal to V minus sixty. तो देखो क्या बचेगा, <coughs> ये हो जाएगा eighteen upon twelve, eighteen upon twelve की वैल्यू आएगी, एटीन अपॉन ट्वेल्व की वैल्यू फाइव आ जाएगी, तो ये सिक्सटी फाइव सही निकाला है, रुको जरा, one eighty and divided by twelve, fifteen आएगी, सॉरी, तो फिफ्टीन आएगी, तो fifteen is equal to V minus sixty, तो यहाँ से वी की value seventy five metre per second हो जाएगी, यानी ये सेकेंड वाला ऑप्शन करेक्ट है। हम्म, नेक्स्ट आओ, a car runs at a constant speed on a circular track of radius 100 meter, taking 62.8 seconds for every circular lap. तो average velocity and average speed for each circular lap is given by, देखो एवरेज वेलोसिटी तो ज़ीरो हो जाएगा क्योंकि डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो होगा एक लैप में। एवरेज स्पीड निकालने के लिए हमें चाहिए टोटल डिस्टेंस, तो टोटल डिस्टेंस को हम लोग लिखेंगे टू पाई आर के इक्वल, एंड टोटल टाइम हमको दिया ही हुआ है, तो टोटल टाइम इज 62.8। तो average speed, average speed is two into pi हो गया 3.14, आर हो गया 100 and divided by, divided by 62.8। 62.8, 6.28 का एक तरह से 10 टाइम्स है, तो ये वैल्यू अगर हम निकालेंगे तो ये हो जाएगा 6.28, तो 628 अपॉन 62.8, तो देखिए ये 10 मीटर पर सेकेंड आ रही है। और वैसे भी देखो इसको निकालने की ज़रूरत नहीं थी क्योंकि एवरेज वेलोसिटी ज़ीरो है, तो पहला आंसर तो ज़ीरो होगा, तो आंसर या तो ए बनेगा या बी बनेगा, फर्स्ट बनेगा या सेकंड बनेगा। फर्स्ट वाले में एवरेज स्पीड ज़ीरो होगी नहीं क्योंकि डिस्टेंस कवर हो रही है, तो एवरेज स्पीड नॉन ज़ीरो ही आएगी, तो सीधे सीधे सेकंड कर सकते थे, ये कैलकुलेशन करने की भी ज़रूरत नहीं थी, ठीक है ना। नेक्स्ट आओ, a man walks 30 metre towards north, 20 metre towards east and in the last thirty root two metre towards south west, the displacement from origin. तो इस ऐसे क्वेश्चंस को करने के लिए बेस्ट ऑप्शन होता है कि आप इसको आई कैप जे कैप में कन्वर्ट कर लीजिए, I cap and J cap में। तो देखिए पहला डिस्प्लेसमेंट उसका है 30 नॉर्थ, उसको लिखेंगे 30 जे कैप। दूसरा डिस्प्लेसमेंट है उसका 20 ईस्ट, तो उसको लिखेंगे 20 आई कैप। और तीसरा डिस्प्लेसमेंट उसका है, अ, साउथ वेस्ट। तो देखो साउथ वेस्ट वाला डायरेक्शन कौन सा होता है, हम्म, मालूम है, इधर है north south east and west, तो साउथ वेस्ट ये वाला डायरेक्शन बनेगा 45 डिग्री वाला। तो इसको हम लोग लिखेंगे minus thirty I cap and minus thirty J cap, क्योंकि दोनों ही माइनस हैं। तो टोटल डिस्प्लेसमेंट के लिए हमें सीधे सीधे इनको ऐड कर देना है। तो यहाँ से आप देखोगे तो माइनस टेन आई कैप बचेगा, हम्म, और ज़ीरो जे कैप। तो माइनस टेन आई कैप मतलब 10 मीटर टूवर्ड्स वेस्ट आंसर हो गया। बेस्ट तरीका यही है, इसका डायग्राम मत बनाओ, डायग्राम बनाने में दिक्कत होगी, लेंथ के अकॉर्डिंग आप वेक्टर बना नहीं पाओगे। I cap J cap is the best option. Next देखते हैं, a drunkard is walking along a straight road, he takes 5 step आगे जा रहा है, 3 स्टेप पीछे जा रहा है, फिर 5 आगे जा रहा है, फिर 3 पीछे जा रहा है, and so on. Each step is 1 metre long and takes 1 second and there is a pit 11 metres away. तो देखो जब वो 5 आगे जा रहा है और 3 पीछे जा रहा है, मतलब 5 मीटर फाइव मीटर उसने डिस्टेंस आगे कवर किया है, हम्म, और तीन मीटर उसने पीछे कवर किया है। तो जो उसका एक्चुअल डिस्प्लेसमेंट है, एक्चुअल डिस्प्लेसमेंट उसका है टू मीटर का, हम्म, और इसमें टाइम कितना लग रहा है, तो इसको टाइम लग रहा है एट सेकेंड्स, क्योंकि टोटल तो आठ मीटर कवर हो रहा है। और पिट यानी कि जो होल है जहाँ पे उसको गिरना है, वो पिट जो है स्टार्टिंग से कितना दूर है, वो दिया हुआ है इलेवन मीटर। हम्म, केयरफुली करना, अच्छा क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो देखो होगा क्या, लास्ट में जब वो <coughs> फाइव मीटर जाएगा ना, मतलब जब यहाँ से फाइव मीटर ट्रैवल होगा और जब इसको टच कर जाएगा तो लास्ट का फाइव मीटर फाइव सेकेंड्स में ही कवर होगा, क्योंकि वो पिट में जब गिर जाएगा तो वापस से निकल के पीछे थोड़े ना आएगा, क्यों भाई। तो लास्ट का फाइव मीटर फाइव सेकेंड में कवर होगा। अब बचा हुआ जो ये सिक्स मीटर है, ये बचा हुआ six metre two two metre के इंटरवल में कवर होगा और इसमें तीन बार लगेंगे, मतलब तीन बार लगेगा टोटल। तो टोटल टाइम अगर हम निकालेंगे तो देखो तीन बार दो दो मीटर का कवर हो रहा है, तो थ्री इंटू एट हो गया और लास्ट का फाइव सेकेंड, तो ये टोटल ट्वेंटी नाइन सेकेंड हमारा आंसर आ जाएगा। तो ये फर्स्ट वाला ऑप्शन इसमें करेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, a body is released from the top of a tower of height h meters, it takes t times to reach the ground. तो where is the body t by two time after release. तो देखो शॉर्टकट ये है कि पहले टी बाई टू में जो डिस्टेंस ट्रैवल हुई, अगले टी बाई टू में जो डिस्टेंस ट्रैवल हुई, और उससे अगली बार में जो टी बाई टू में टाइम, मतलब सेम टाइम में जो डिस्टेंसेस कवर्ड होती हैं for a body dropped in gravity, वो one is to three is to five is to इस तरह के रेशियो में आती है, ठीक है। तो पहले टी बाई टू में अगर उसने एक्स कवर किया है तो अगले टी बाई टू में वो थ्री एक्स कवर करेगा। तो हम डायरेक्ट बोल सकते हैं कि वो फोर एक्स की वैल्यू, ठीक है ना, वो फोर एक्स की जो वैल्यू है, वो फोर एक्स की वैल्यू मतलब पहले टी बाई टू में वो एच बाई फोर कवर करेगा और अगले टी बाई टू में वो three h by four cover करेगा। क्यों? क्योंकि जो पहले टी बाई टू का डिस्टेंस है सेकंड वाला उससे थ्री टाइम्स होगा। तो हमसे पूछा हुआ है कि टी बाई टू पे कहाँ है, तो ग्राउंड से थ्री एच बाई फोर ऊपर है, तो चाहे बोल दो ग्राउंड से थ्री एच बाई फोर ऊपर है या बोल दो टॉप मोस्ट पॉइंट से एच बाई फोर नीचे है। मतलब सेम टाइम में जो डिस्टेंसेस कवर होंगी पहले सेकंड में, दूसरे सेकंड में, ऐसे कई सारे क्वेश्चन बनते हैं। तो आप याद रखो one is to three is to five is to seven इसी रेशियो में होगा। Next, water drops fall at regular interval from a tap 5 meter above ground. The third drop is leaving the tap at the instant first drop touches the ground. How far above the second drop is at that instant? तो ये भी देखो सिमिलर टाइप का ही क्वेश्चन है। तो ये रहा टैप, ठीक है, और टैप में बोल रहा है कि थर्ड वाला जो ड्रॉप है, थर्ड ड्रॉप जब यहाँ से रिलीज़ हो रहा है तो जो फर्स्ट वाला ड्रॉप है वो ग्राउंड पे पहुँच गया है। हम्म, तो हम इसको ऐसे मान सकते हैं, और ये वाला डिस्टेंस भी हमको दिया हुआ है, this distance is 5 metre. तो आप चाहो तो पहले ये निकालो कि 5 मीटर कवर होने में टाइम कितना लगेगा। तो इसके लिए डायरेक्ट फॉर्मूला है under root of two H by G. तो ये वैल्यू आएगी under root of two into five upon G, यानी कि एक सेकेंड। तो एक सेकेंड लगेगा किसी भी ड्रॉप को निकल के ग्राउंड तक पहुंचने में। अच्छा, ये जो फर्स्ट वाली ड्रॉप है ये छोड़ी गई होगी ज़ीरो पे, तो अब टाइम हो रहा है, इसको छोड़ा गया ज़ीरो पे और एक सेकेंड के बाद ये पहुंच गई, तो अब टाइम हो रहा है टी इक्वल टू वन। तो डेफिनेटली वो जो सेकेंड वाली ड्रॉप होगी ना, सेकेंड ड्रॉप, उसको छोड़ा गया होगा T equal to zero point five पे, क्योंकि रेगुलर इंटरवल लिखा है ना, टाइम सेम है। तो ये सेम टू सेम हमारा पिछला वाला क्वेश्चन हो गया। और ये वाला जो डिस्टेंस है वो बन जाएगा फाइव बाई फोर, और ये वाला डिस्टेंस बन जाएगा थ्री एच बाई फोर, यानी फिफ्टीन बाई फोर। तो हमें देखो कहाँ पे बताना है, ग्राउंड से बताना है, तो फिफ्टीन बाई फोर की value three point seven five metre आ जाएगी, यानी थर्ड वाला ऑप्शन करेक्ट है इसमें। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, body released from a height falls freely towards earth, another body is released from the same point exactly 1 second later. A body is released from a height falls freely towards earth, another body is released from the same point exactly 1 second later. The separation between them 2 seconds after the release of the second body. तो देखो सेकंड बॉडी के रिलीज के 2 सेकंड बाद, तो सेकंड बॉडी ने जो डिस्टेंस कवर किया होगा वो कवर किया होगा half G into two square, और फर्स्ट बॉडी ने जो डिस्टेंस कवर किया होगा वो होगा half G into three square. क्यों? क्योंकि एक सेकंड बाद सेकंड को थ्रो किया और उसके 2 सेकंड बाद की बात कर रहा है, यानी टोटल 3 सेकंड उसने ट्रैवल किया होगा। तो ये डिस्टेंस अगर आप कैलकुलेट करोगे तो ये आएगा 20 मीटर, और ये वाला कवर करोगे तो ये आएगा 45 मीटर। तो इनके बीच में जो डिफरेंस है वो 25 मीटर है। मैंने जी की वैल्यू जो है वो 10 ले ली है, इसलिए 25 आ गया, अदरवाइज आंसर 24.5 होगा, डायरेक्ट बोल सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, a body is thrown vertically upwards assuming the air resistance to be constant and considerable. ये देखो अच्छा प्रॉब्लम आया है। देखो अगर एयर रेजिस्टेंस होता है तो जब हम किसी बॉल को ऊपर थ्रो करते हैं ना, ये क्वेश्चन जब भी मैं पूछता हूँ फर्स्ट टाइम तो गलत ही आंसर मिलता है, मतलब देते हैं कुछ स्टूडेंट सही आंसर, बट इसको समझाने में भी थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है, सोचना पड़ेगा। देखो आपको जब हमने इसको you speed से ऊपर थ्रो किया है ना और एयर रेजिस्टेंस है तो जी भी नीचे काम करेगा और एयर रेजिस्टेंस की वजह से जो एक्सीलरेशन होगा वो भी नीचे ही काम करेगा, एयर रेजिस्टेंस।
एयर रेजिस्टेंस भी नीचे है, जी भी नीचे है, लेकिन जब ये बॉल ऊपर से नीचे आएगी, जब ये बॉल ऊपर से नीचे आ रही है, ठीक है, तो ध्यान देना इसका जी तो नीचे है लेकिन इसका एयर रेजिस्टेंस बाद में ऊपर काम करेगा। तो अब है क्या, ऐसे भी इसको आप ध्यान से रख सकते हो कि इस केस में जो इफेक्टिव ग्रेविटी है, इफेक्टिव ग्रेविटी की वैल्यू जी प्लस ए के इक्वल होगी, और इस केस में इफेक्टिव ग्रेविटी की वैल्यू जी माइनस ए के इक्वल होगी। तो उस केस में, जिस केस में इफेक्टिव ग्रेविटी कम है उस केस में हमें टाइम ज़्यादा लगेगा, यानी कि जो टाइम ऑफ एसेंट होगा वो टाइम ऑफ डिसेंट से कम होगा। इफेक्टिव ग्रेविटी ऐसे समझ के चलो कि S is equal to half G effective into T square, ये फॉर्मूला एप्लीकेबल होगा। तो जी इफेक्टिव की वैल्यू अगर बढ़ा देंगे तो टी कम लगेगा और जी इफेक्टिव वैल्यू कम कर देंगे तो टी ज़्यादा लगेगा। ठीक है, बढ़िया क्वेश्चन है ये। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है पढ़ते हैं। From the following velocity time graph of a body, the distance travelled by the body and its displacement during the 5 second. तो देखो डिस्टेंस ज़्यादा होगा, डिस्प्लेसमेंट कम होगा, तो ऐसे आंसर या तो 2 है या 4 है। हम्म, तो डिस्टेंस निकालने की ज़रूरत नहीं है, डिस्टेंस तो 110 आएगी ही आएगी, डिस्प्लेसमेंट की ज़रूरत है। चलो देख लेते हैं, निकाल लेते हैं क्या है। तो देखो इसको ब्रेक करेंगे, एरिया अंडर the curve लेना है, तो ये वाला एरिया होगा हाफ बेस इंटू हाइट, तो ये हो जाएगा टू इंटू फोर्टी का हाफ, यानी ये आएगा 40। इसके बाद ये वाला पार्ट अगर हम निकालेंगे तो ये वाला पार्ट भी आ जाएगा 40, ये वाला पार्ट निकालेंगे तो ये ट्वेंटी इंटू वन ये आ जाएगा 20। हम्म, आ, ये वाला पार्ट अगर हम देखेंगे तो ये आ जाएगा 10, और ये वाला पार्ट अगर हम देखेंगे तो ये 40 है, ये 1 है, तो ये आ जाएगा माइनस ट्वेंटी। डिस्टेंस के केस में हम, अ, साइन के साथ नहीं ऐड करेंगे, मतलब सबका पॉजिटिव ले लेंगे। तो 40, 40, 80, 20, 110, और ज़्यादा निकाल दिया मैंने, 120, 130 आ जा रहा है। 20 है ये, तो ये वाला वैल्यू हो गया 22 इंटू, अच्छा सॉरी ये वाला पॉइंट गड़बड़ हो गया, ये हो गया 2 है, ये, ये है 20 है, तो ये वैल्यू 20 के इक्वल आएगी। ठीक है, तो ये हो गया 20 और 20 इंटू टू ये हो गया 40, तो ये हो गया 40, 40, 90 और 20, हाँ अभी सही है। तो ये 70 वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि अगर आप डिस्प्लेसमेंट निकालोगे तो उसमें 40 के साथ ये वाला पॉइंट अगर ऐड करेंगे, अ, माइनस ट्वेंटी को, तो 110 में से 40 कम हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, a car accelerates from rest at a constant rate of 2 metre per second square for some time, then it retards at a constant rate 4 metre per second square and comes to rest. पहले एक्सीलरेट हो रही है 2 से और फिर रिटार्ड हो रही है 4 से। If it remains in motion for 3 second then the maximum speed attained by the car. देखो बेस्ट है इस क्वेश्चन को करने का तरीका कि आप इसका वी टी कर्व बनाइए। हम्म, वीटी कर्व में क्या करना है, पहले इसको हमें टू से एक्सीलरेट कराना है और फिर फोर से रिटार्ड कराना है। अब एक और बात समझना ध्यान से, अगर टू से एक्सीलरेट हो रही है और फोर से रिटार्ड हो रही है, फाइनली रेस्ट पे आ जा रही है, शुरू में रेस्ट पे थी, तो टू सेकेंड का जो ड्यूरेशन होगा ना, two two metre per second square का जो ड्यूरेशन होगा वो four metre per second square के ड्यूरेशन से डबल होगा सीधे सीधे। तो अगर ये टोटल टाइम थ्री है तो ये टाइम टू होगा और यहाँ हो गया ज़ीरो। तो मैक्सिमम वेलोसिटी सीधे सीधे इस ग्राफ से हम लोग बोल सकते हैं कि मैक्सिमम वेलोसिटी ये रही <coughs> ये वाला पॉइंट, तो इसको टू इज इक्वल टू, तो ये फोर आ जाएगा सीधे सीधे आंसर। बोलिए, किसी क्वेश्चन में एक्सीलरेशन भी है, रिटार्डेशन भी है, कांस्टेंट भी है, वगैरह वगैरह कुछ भी है, तो सबसे अच्छा तरीका है कि उसका आप वीटी कर्व बनाइए और वीटी कर्व में सारी इन्फॉर्मेशन फिट करिए। मैंने ये बात डायरेक्टली कैसे बोल दी, देखो एक्सीलरेशन अगर डबल हो रहा है, डिस्टेंस सेम कवर करनी है, अभी जो ऊपर वाली बात हुई थी, एक्सीलरेशन डबल हो रहा है, डिस्टेंस सेम कवर करनी है, तो जो टाइम लगेगा ना वो टाइम भी डिस्टेंस सेम नहीं कवर करनी, सॉरी वेलोसिटी में जो चेंज है वो सेम है, तो जो टाइम का रेशियो होगा वो एक्सीलरेशन का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा। मतलब ये वाले फॉर्मूले से v is equal to u plus a t से, तो v माइनस you की जो वैल्यू है ये a इंटू टी के प्रोपोर्शनल है। तो अगर हम a डबल कर रहे हैं तो टाइम उसको हाफ लगेगा for same change in velocity, zero से मैक्सिमम, मैक्सिमम से zero. A balloon rises from the ground with an acceleration 1.25 meter per second square. After 8 seconds, a stone is released from the balloon. The stone will have a displacement, cover a distance, reach ground in 4 seconds. तो देखो बलून को अगर हमने ग्राउंड से स्टार्ट कराया है और बलून सपोज कर लेते हैं कि ये बलून पहले ग्राउंड पे था, टी इक्वल टू ज़ीरो पे स्टार्ट हुआ और उसकी इनिशियल वेलोसिटी है 1.25 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो पहले तो ये देखो कि आठ सेकेंड में ये बलून कहाँ पहुँचेगा। हम्म, आठ सेकेंड के बाद इसकी वेलोसिटी क्या होगी, तो वेलोसिटी को हम लोग लिखेंगे v equal to u plus a t, तो a इंटू टी, ठीक है। तो वेलोसिटी तो हो गई इसकी टेन मीटर पर सेकेंड। कितनी हाइट कवर करेगा यहाँ से यहाँ, तो हाइट कवर हो जाएगी हाफ ए टी स्क्वायर, तो हाफ ए और अगेन टी स्क्वायर। तो ये वैल्यू अगर हम लोग निकालेंगे तो ये आएगा t square into one point two five divided by two, तो ये डिस्टेंस आएगी फोर्टी मीटर्स की। और यहाँ से हमने एक स्टोन को रिलीज किया है, ठीक है, स्टोन रिलीज किया है तो स्टोन के पास इनिशियल वेलोसिटी है टेन मीटर पर सेकेंड, तो ये स्टोन क्या होगा, टेन से पहले ऊपर जाएगा और फिर फोर्टी नीचे आएगा। तो डिस्प्लेसमेंट हमको फिफ्टी मीटर नहीं होगा, डिस्प्लेसमेंट तो फोर्टी मीटर होगा। कवर से डिस्टेंस फोर्टी मीटर गलत हो जाएगा क्योंकि ये पहले थोड़ा सा ऊपर जाएगा फिर नीचे आएगा, तो डिस्टेंस कवर्ड भी जो है वो फोर्टी से ज़्यादा आएगी। ग्राउंड कितनी देर में आएगा वो निकालते हैं सबसे पहले। हम्म, तो ग्राउंड के लिए हम लोग यूज़ करेंगे S is equal to U T plus half A T square. S की जगह लिखेंगे माइनस फोर्टी, यू टी की जगह आएगा टेन टी और हाफ ए टी स्क्वायर में ए की जगह माइनस टेन और टी स्क्वायर। तो देखो एक तो ज़ीरो काट दो पहले, हम्म, तो ये आया T square by two minus T minus four equal to zero. तो यहाँ से आप टी की वैल्यू निकालिए तो टी की वैल्यू यहाँ से फोर सेकेंड आ जा रही है। देखिए टी की वैल्यू यहाँ से फोर सेकेंड आ जा रही है, ठीक है। तो फोर सेकेंड में ही ग्राउंड पहुँच रहा है। अच्छा क्वेश्चन है ये। A particle is moving with the velocity 10 meter per second towards east. After 10 second velocity changes to 10 meter per second towards north. Average acceleration, देखो इसमें भी गड़बड़ होती है। Average acceleration is defined as V final minus V initial upon delta t. V final minus V initial upon delta t. तो देखो v final को हम लोग क्या लिखेंगे, ये रहा north south east west, north south east west. Initial velocity क्या है इसकी, इनिशियल वेलोसिटी है इस तरफ, यानी ये है we initial ten का। After ten second changes to ten north, तो बाद में इसका हो गया V final and it is ten north, यानी टेन जे कैप, पहले है टेन आई कैप। तो we final को हम लोग लिखेंगे ten J cap minus V initial को लिखेंगे ten I cap and divided by time यानी टेन। तो ये आ जाएगा J cap minus I cap सीधे सीधे। तो मैग्नीट्यूड तो हो जाएगा इसका रूट टू, और J cap minus I cap अगर देखोगे तो ये वाला डायरेक्शन आएगा, नॉर्थ वेस्ट आएगा। तो ये सेकंड वाला ऑप्शन सही है, root two metre per second square और डायरेक्शन हो गया नॉर्थ वेस्ट। बेस्ट है, आप आई कैप जे कैप में करो, गलती नहीं होगी। A boat takes two hours to go eight kilometre. A boat takes two hours to go eight kilometre and can back and come back in still water, still water lake. दो, दो घंटे लग रहे हैं आठ किलोमीटर जाने में और come back in still hour, ठीक है, still water lake. The time taken for going eight kilometre upstream and coming back with the water of velocity of four kilometre per hour. तो देखो इस केस में बोट को दो घंटे लगते हैं आठ किलोमीटर ट्रैवल करने में, तो बोट का वेलोसिटी कितना हो गया, तो बोट का वेलोसिटी हो गया एट बाई टू यानी फोर किलोमीटर पर आवर। नहीं, एट जाने में एट आने में, सॉरी एट जाने में एट आने में, तो एट जाने में एट आने में तो हम इसको करेंगे सिक्सटीन, एट प्लस एट ट्रेवल किया ना और दो घंटे में ट्रेवल किया, यानी उसकी स्पीड हो गई eight kilometre per hour. River flow की स्पीड दी हुई है फोर किलोमीटर पर आवर। तो टोटल टाइम अगर निकालें तो देखो डाउन स्ट्रीम में, ये अप स्ट्रीम में देखेंगे तो अप स्ट्रीम में उसकी स्पीड होगी एट माइनस फोर और डाउन स्ट्रीम में उसकी स्पीड हो जाएगी एट प्लस फोर। तो ये टोटल आ जाएगा Two plus eight by twelve, तो एट बाई ट्वेल्व को हम लोग लिखेंगे टू बाई थ्री एक तरह से ना, तो ये हो जाएगा एट बाई थ्री। तो ये आवर्स में एट बाई थ्री आया है, तो eight by three into sixty कर दें तो ये वन सिक्सटी मिनट्स आ जाता है। तो ये थर्ड वाला ऑप्शन इसमें करेक्ट आ जा रहा है, ठीक है ना। तो I hope इसमें आपने बहुत सारे क्वेश्चंस कर लिए हैं आज, ठीक है ना। तो एक तरह से क्विक रिवीजन हो गया आपका, ठीक है। सो थैंक यू, मिलते हैं फिर नेक्स्ट टॉपिक में।